YouTube के बेल आइकन को बजाना ना भूलें हमारे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए।
એમએક્સ પ્લેયર પર મફતમાં સ્ટ્રીમ કરી શકતી સિરીઝ લવ ઓકે પ્લીઝના પ્રમોશન માટે ક્રિકેટરમાંથી અભિનેતા બનેલા કરણ વાહીએ અમદાવાદની મુલાકાત લીધી. હેરિટેજ વિસ્તારોની મુલાકાત સાથે બસમાં માણી સફર. ચાર સિંગલ છોકરા અને ચાર સિંગલ છોકરીઓને પ્રવાસ દરમિયાન પ્રેમ શોધવાની શક્યતા. MX original series love okay please આઠ સિંગલ પ્રેમની તલાશમાં હિમાચલ પ્રદેશના નયનરમ્ય સ્થળમાં યાદગાર માર્ગે પ્રવાસે નીકળી પડે છે. ત્યારે શું થાય છે તે આ સિરીઝમાં જોવા મળે છે. આ આખા રિયાલિટી શોને માત્ર એમએક્સ પ્લેયર પર મફતમાં સ્ટ્રીમ કરી જોઈ શકાશે. આ અનોખા સામાજિક પ્રયોગોમાં હોસ્ટ તરીકે કરણ વાહી તેમનું પદાર્પણ કરી રહ્યા છે તે જે પોતે પણ કટ્ટર પ્રવાસનો શોખ ધરાવે છે. આજે આ સિરીઝના પ્રમોશન પર તેઓ અમદાવાદના મહેમાન બન્યા હતા અને સિરીઝની જેમ જ બસના અનુભવને જોતા બસમાં જ પત્રકારોને સંબોધી આ સિરીઝ વિશેની માહિતી આપી હતી. ઉપરાંત અમદાવાદની રિવરફ્રન્ટ ખાતે પણ તેઓ દ્વારા મુલાકાત લેવામાં આવી હતી. બાર એપિસોડની આ સિરીઝ બે ભાગ સ્ટ્રીમ કરશે, જેમાં પ્રથમ છ એપિસોડ પચીસ માર્ચ બે હજાર ઓગણીસના રોજ ડ્રોપ કરાશે, જ્યારે બાકી છ એપિસોડ એક સપ્તાહ પછી એટલે કે એક એપ્રિલથી આરંભ કરતા શરૂ થશે. કરણ વાહીના મંતવ્ય મુજબ આ શો બે બાબતને જોડે છે, જે મુજબ દરેક તે જીવનમાં ધરાવતું જોઈએ. પ્રવાસ અને પ્રેમ રિયાલિટી શો તો ઘણા બધા છે, પરંતુ અજનબીઓને પ્રવાસ કરવા સાથે ચમક શોધવા અને પ્રેમમાં પડવાની તક આપનારા આ અનેકો શો છે. પ્રવાસથી તમારા સાથી ઘણા બધા નહીં જોયેલા ચહેરા તમારી સામે આવે છે અને શો તેની પર જ કેન્દ્રિત છે. પ્રેમની શક્યતાઓ સાથે પ્રવાસ પર સિંગલ સાથીઓ. મને લાગે છે કે પ્રવાસ દરમિયાન પ્રેમ શોધવો તે ઉત્તમ વિચાર છે અને મને આ અજોડ ફોર્મેટનો હિસ્સો બનવાની બેહદ ખુશી છે. અમદાવાદની મુલાકાત પર ભાર આપતા કહે છે કે અમે આ હેરિટેજ સિટી ટૂર પર તમને લઈ જઈને એકત્ર મળીને સ્વાદિષ્ટ ભોજન સેવન કરવાનો તમારી આજ માટે અનુભવ નિર્માણ કરવાનો પ્રયાસ કર્યો છે.
देखिए एम एक्स प्लेयर एक ऐप है। एम एक्स प्लेयर हमारे फ़ोन पे जो आजकल you know web बहुत बड़ा हो गया है और सब वेब ऐप्स पर कंटेंट देख रहे हैं। तो एम एक्स प्लेयर एक ऐप है, बहुत टाइम से है। एम एक्स प्लेयर के अब ओरिजिनल कंटेंट आ रहे हैं। तीन शोज़ आ चुके हैं और ये एम एक्स प्लेयर का पहला नॉन फिक्शन शो है। नॉन फिक्शन हम यूजली टीवी के सिनेरियो में रियलिटी शो बोलते हैं, बट हम यहाँ पे सिर्फ नॉन फिक्शन शो बोल रहे हैं। एक ट्रैवल शो है, एक ट्रैवल लव शो है, इसका नाम है लव ओके प्लीज़। आठ सिंगल लोगों को मैं एक रोड ट्रिप पर ले गया था हिमाचल में, मकलौडगंज टू मनाली। और मेरा मानना है जब आप ट्रैवल करते हैं तो आप एक इंसान को अच्छे से समझ पाते हैं, आप बेहतर समझ पाते हैं और आपको I think I am sure realise हो जाता है कि आप you know उस इंसान के साथ रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहूँ तो मुझे लगता है कि आप ट्रैवल पे You know you can fall in love आपको प्यार हो सकता है। क्योंकि जब आप किसी के साथ ट्रैवल करते हैं तो आप उसकी हर छोटी सी छोटी और बड़ी से बड़ी बात uh, को बेहतर समझ पाते हैं। uh, तो एक डिसीजन बेटर होता है। तो हमने वही कोशिश की आठ सिंगल लोगों के साथ चार लड़के चार लड़कियां उनको हम लेकर गए अपने साथ। और उनको बहुत सारी हमने you know चीज़ें करवाई ऑन the way. काफ़ी टास्क थे काफ़ी रिवॉर्ड्स मिले काफ़ी मस्ती हुई। काफ़ी ऐसी चीज़ें हुई जो मैं एक्चुअली खुद अपनी पर्सनल लाइफ में करता हूँ जब मैं मैं ट्रैवल पे जाता हूँ। तो I think पहला रीज़न ही ये था क्योंकि मैं इतना ट्रैवल करता हूँ मुझे इतना घूमने का शौक़ है। अलग अलग जगहें देखने का अलग अलग लोगों से मिलने का। तो I think वो सारा हमने इनकॉर्पोरेट किया है एक शो में। हम उस हम इसे एक सोशल एक्सपेरिमेंट कह रहे हैं। सोशल एक्सपेरिमेंट इसलिए कह रहे हैं क्योंकि I think जैसे मैंने कहा जब आप दो लोगों को बोलते हैं साथ में ट्रैवल करने को उनको पूरा दिन एक साथ रहना है घूमना एक साथ है खाना पीना एक साथ है रहना एक साथ है कुछ भी टास्क करना है वो साथ में करना है। तो I think वो सोशल एक्सपेरिमेंट हमारे लिए बहुत वर्क किया है क्योंकि आ, हमें चार अलग अलग तरह के कनेक्शंस मिले। और सबसे you know सबसे अच्छी बात जो मुझे इस शो के बारे में लगी वो ये थी कि यूजली जब हम रियलिटी शोज़ देखते हैं तो हमें कभी कभी लगता है वोटिंग है वोटिंग से you know voting जायज़ नहीं होती या फेयर नहीं होता है कभी कभी uh, ये शो वॉजेंट अबाउट वोटिंग ये शो वॉजेंट अबाउट कौन जीतेगा कौन हारेगा। क्योंकि जब ये शो लोग देखेंगे तो उनको रियलाइज़ होगा फिनाले में uh, जो हुआ वो बहुत अनएक्सपेक्टेड था हमारे लिए भी। बट ये शो का मुद्दा और मुद्दा सिर्फ और सिर्फ ये था कि uh, क्या हम अगर सिंगल लोगों को एक साथ लेकर जाएं जो एक दूसरे को शायद नहीं जानते हैं क्या एक ट्रैवल जर्नी में वो एक दूसरे को इतना अच्छे से जान पाएंगे कि उनमें प्यार हो सकता है या एक चाह हो सकती है एक दूसरे को और बेहतर जानने की। तो I think हम अपने एक्सपेरिमेंट में सक्सेसफुल हुए। फाइनली शो 25 तारीख को 25 मार्च को रिलीज़ हो रहा है। 12 एपिसोड्स का शो है। दस अलग अलग लोकेशंस हैं शो में। आपको हिमाचल की अलग अलग जगहों के बारे में you know को देखने को मिलेगा। हम हिमाचल के बारे में सोचते हैं तो हमें सिर्फ ऐसा लगता है अरे ठंडी जगह पहाड़। बट आप बहुत सरप्राइज हो जाएंगे जब आप you know अलग अलग लोकेशंस देखेंगे हिमाचल के बीच में। 25 मार्च को पहले छः एपिसोड रिलीज़ हो रहे हैं और एक अप्रैल को बाकी के छः।
કેમેરામેન દર્શન સાથે સંજીવ કુમાર રાજપૂતનો રિપોર્ટ GNA અમદાવાદ.